जय माता दी दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको दीपदान की सही विधि क्या है, मकर संक्रांति के दिन हमें कितने दिए लगाने हैं, दिए में बाती कौन सी लगानी है और बाद में दियों का क्या करना है, मिट्टी के दिए लेने हैं कि पीतल के दिए लेने हैं, कैसे क्या करना है, सभी जानकारी विस्तार से हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे पीतल का दिया है, मिट्टी का दिया है। आप कोई भी दीपक इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पीतल का दिया हम चौदह की संख्या में नहीं दान कर सकते, इसलिए हमने मिट्टी का दिया यहाँ पे लिया है। यदि आपके पास मिट्टी का दिया भी नहीं है तो आप अपने घर पे ही दिए बना सकते हैं और चौदह की संख्या में ये दिए आपको लगाने हैं। तो यहाँ पे हमने ये आटा लिया है। आटे का कलर आपको पीले रंग का दिख रहा है क्योंकि हमने इसमें हल्दी और थोड़ा सा देसी घी डालकर आटे का टाइट डो लगाया है। अब इसी से हमें चौदह दिए तैयार करने हैं। दोस्तों, आटे का दिया बहुत ही शुभ होता है और मकर संक्रांति के जैसा दिन है तो आपको बहुत ही विशेष दीपक तैयार करना है। ये चौदह लोइयां हमारी तैयार होगी। अब इससे हमने ये दिए बना लिए हैं चौदह की संख्या में और इनमें हमें देखिए, हम बार बार कह रहे हैं आप मिट्टी का भी दिया ले सकते हैं और हम आटे के दिए पे आपको ये वीडियो दे रहे हैं। अब इसमें आप बाती कौन सी लगाएंगे, तो देखिए आप लंबी बाती भी लगा सकते हैं, गोल लंबी लगाना है तो क्रॉस बत्ती लगाएं, यानी चार दिए प्रज्वलित करने हैं, और गोल लगा रहे हैं तो गोल बाती तो एक ऊपर आकाश की तरफ दीप होता ही है। तो बस इस तरह से आपको इन दियों को थोड़ा सा नीचे हल्का सा खोलते हुए दिए को अच्छे से सेट कर देना है, जिससे कि आपकी बाती सही से लंबे समय तक प्रज्वलित रह पाए। तो हम सभी दियों पर ये गोल बाती लगा दे रहे हैं। अब इनमें हमें कौन सा घी या तेल इस्तेमाल करना है वो भी हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, इनमें आपको शुद्ध घी का इस्तेमाल करना चाहिए। अब देखिए, सभी लोगों के पास शुद्ध घी नहीं है तो आप तिल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, शुद्ध घी या फिर तिल का तेल। यदि आपके पास ये दोनों ही नहीं है तब उस स्थिति में आप सरसों का तेल लेना चाहिए, क्योंकि हम इसे घर में भी लगाएंगे, बाहर भी लगाएंगे, तो हर जगह सरसों का तेल हम नहीं जला सकते हैं, लेकिन विषम परिस्थितियों में आप एक बारी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे तिल का तेल लेंगे क्योंकि सर्दियों के मौसम में अभी ये घी जमा हुआ है, तो अभी वीडियो बनाने के लिए हम तिल का तेल ले रहे हैं और सभी पर हम अच्छे तरीके से इस तेल को डाल देंगे। अब इसके बाद क्या करना है, आइए वो भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। हम इसमें थोड़े-थोड़े काले तिल डालेंगे। तो अब इसमें आप अगर सरसों का तेल ले रहे हैं, शुद्ध घी ले रहे हैं, तो भी आपको काले तिल डालने हैं। और हमने यहाँ पे तिल का तेल तो लिया ही है। अब हम सभी टिप पर हल्दी लगा रहे हैं। हल्दी का दिया भी है और हल्दी टिप पर भी लगाना है। रुई की बातियों में ऊपर आपको हल्दी लगा लेनी है। तो इस विधि के बाद में अब हम दिए पर नीचे जैसे आसन देकर दिए लगाए जाते हैं, तो हम ऐसे चावल थोड़ा सा छिड़क दे रहे हैं और ये साथ में दक्षिणा, क्योंकि बिना दक्षिणा के कोई भी दान हमारा सफल नहीं होता है। तो आप अपनी स्वेच्छा से कुछ भी दक्षिणा ले सकते हो।
और इस दक्षिणा को बाद में क्या करना है वो भी हम समझेंगे। अब हम दीपक प्रज्वलित करते हैं। तो देखिए ये चौदह स्थानों पे लगाना है। तो जो दिए हमें घर पे रखने हैं उसे हम प्रज्वलित करके संकल्प ले ले रहे हैं। बाकी दिए जब हम जहाँ पर रखेंगे वहाँ पर संकल्प ले लेंगे। तो इस तरह से हाथ में जल लेते हुए चारों ओर घुमाएंगे, प्रणाम करेंगे और दीपदान करने से पहले दीपकों का पूजन किया जाता है। तो हल्दी और कुमकुम, तो देखिए ये यहाँ पे हल्दी कुमकुम हम थोड़ा सा सभी दियों पर टीका करेंगे और उसके बाद इन दियों को यथा स्थान हमें रखना है। ठीक है, तो हम सभी दियों पर लगा दे रहे हैं और जहाँ जहाँ पर रखेंगे एक एक करके हम आपको अभी बताने वाले हैं। बहुत ही शुभ होता है दोस्तों दीपदान का महत्व बहुत ही अधिक होता है। तो मकर संक्रांति के दिन ये दीपदान अवश्य आपको करना है। अब हम पहला दिया कहाँ लगाएंगे और इन दियों का बाद में क्या करना है, तो पहला हमें अपने पूजा मंदिर में लगाना है और जो आपके घर के आसपास का मंदिर है वहाँ भी आपको रखना है और ये दक्षिणा वहीं पर आपको दे देना है। आप अपने इच्छा के अनुसार चौदह अलग-अलग स्थानों पर दक्षिणा ले लें या फिर एक साथ ही दक्षिणा करके एक साथ रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है, लेकिन दिए आपको ज़रूर लगाने हैं। अब ये पहला दिया हम ले रहे हैं और इसे हम अपने पूजा मंदिर में रखने वाले हैं। तो पूजा मंदिर में जो आपका घर का मंदिर है वहाँ पे आप रखें, लक्ष्मी जी के सामने रख सकते हैं या फिर किसी भी देवता के सामने आपको इस तरह से दिए रख लेने हैं। तो दियों को हमने फूलों का आसन दिया है, इस बात का आप ध्यान रखें। और चावल का भी आसन दे सकते हैं, लेकिन फिर बाद में चावल जो होता है पंछियों को डालना रहता है, तो आप फूलों का आसन दे सकते हैं। तो ये हमारा पहला दीपक है जो कि हमने पूजा मंदिर में रखा है। दूसरा दीपक हमें घर के बीचों बीच स्थान में रखना है, जिसे कि ब्रह्म स्थान कहते हैं। ठीक है, तो आप घर के बीचों बीच में रखें, यदि आपके बीचों बीच में स्थान नहीं है तो आप ईशान कोण में रख सकते हैं। अब अगला दीपक हम यहाँ पर केले के वृक्ष के पास रखेंगे, क्योंकि ये सारे देव वृक्ष हैं। तो जो हमारे पंच देव वृक्ष हैं उन सभी वृक्षों के पास में हमें दीपक लगाना है। ये है तुलसी का पौधा। तो जैसे कि मैं अक्सर आपको बताती हूँ कि हमारे घर पे कई तुलसी के पौधे होते हैं, पांच प्रकार के, रामा और श्यामा, सभी पांच तुलसी मैंने लगा के रखी हैं और सदियों में इनका विशेष ध्यान रखा जाता है जिससे इनमें कीट पतंगे ना लगे। तो ये एक दिया हम तुलसी माता के पास में रख रहे हैं। यहाँ भी मैंने फूलों का ही आसन दिया है। ठीक है, तो आसन का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। थोड़ा सा आटा ही आप रख लीजिएगा, बिना आसन के दीपक हमें नहीं रखना होता है। अगला दिया दोस्तों हमें आंवले के वृक्ष के पास में रखना है। दोस्तों वीडियो स्किप हो चुकी है इसलिए आप माइंड मत करिएगा। आंवले का वृक्ष आपके घर के आसपास हो या आपके घर पे हो, आप आंवले के वृक्ष के पास में दीपक लगा सकते हैं। अगला दिया है बट वृक्ष के पास में। ये देखिए बट अमावस पर हमने ये अपने घर में बट वृक्ष का पौधा लगाया था और अभी ये ज़्यादा बड़ा नहीं इसलिए मैंने घर पे ही रखा है। तो ये अगला दिया हमें यहाँ पर रखना है।
बड़ के पेड़ के पास में। और दोस्तों, आपको मैं बताना चाहती हूँ कि यदि आपके घर पे ये वृक्ष नहीं है तो आप उन वृक्षों का ध्यान करके भी उनके नाम से दीप लगा सकते हैं। और अगला दिया हम लेंगे अपनी रसोई घर में रखेंगे, क्योंकि देखिए रसोई घर अग्नेय कोण में बनी होती है, अग्नि की प्रधानता अधिक होती है और माता अन्नपूर्णा की कृपा हमें प्राप्त हो, इसलिए हमें रसोई घर में शुभ तिथियों में दीपदान जरूर करना चाहिए। तो यहाँ पर ये देखिए, आपका रसोई बिल्कुल साफ हो, ऐसा नहीं है कि जूठे में आपको ले जाके रखना है। और ये दिए रात्रि को हमें लगाने हैं, रात्रि को संध्या के गोधूली बेला में भी आप लगा सकते हो। अगला दिया हम गौशाला में रखेंगे। तो जैसे मैंने लास्ट वीडियो बताया था कि गौशाला अगर आपको नहीं जाना है, मतलब दूर है या आपके घर के आसपास नहीं है, इस तरह से गौ माता की मूर्ति यदि आपके घर में है तो वहाँ भी आप एक दिया रख सकते हो। दोस्तों ये हमारे भाव के ऊपर होता है, तो आप गौशाला आपके घर के आसपास में जो भी गौशाला है आप वहाँ जाकर रखें या फिर गौ, गौ माता के नाम से आप रख सकते हैं। अगला दिया हमें अपने मुख्य द्वार पर रखना होता है। तो देखिए मुख्य द्वार पे दोनों आजू-बाजू आप रख सकते हैं या फिर एक दिया रख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे मुख्य द्वार पर हम ये दिया रखेंगे और हमने यहाँ भी आसन दिया है, क्योंकि देखिए ज़मीन पर दिया नहीं रखा जाता है, बार-बार हम आपको बता रहे हैं। तो ये फूलों का आसन देकर हमने प्लेट में लगाकर यहाँ पर मुख्य द्वार पर हमने ये दीप प्रज्वलित किए हैं। अब अगला दिया हमें अपने पितरों के नाम से लगाना है। तो पितरों के नाम से आप कहाँ लगाएंगे? अपने बालकनी में आप लगा सकते हैं या घर से बाहर भी आप लगा सकते हैं या छत के ऊपर आप रख सकते हैं। चौमुखी दीपक आप पितरों के नाम से लगा सकते हैं और या फिर एक मुखी दीपक भी आप लगाएं। घर के मंदिर यानी कि घर के आसपास जो मंदिर हो वहाँ पर भी आप लगा सकते हैं। पहला मंदिर जो आपके घर से पड़ता हो आप वहाँ पर लगाएं। अगला दीपक आपको चौराहे पर लगाना है। तो अंधेरे में प्रकाश का दान करना होता है तो घर के चौराहे पर लगाएं। उसके बाद जो नेक्स्ट दीपक होगा हमारा नदी सरोवर के पास में। तो आपके घर के आसपास कोई नदी सरोवर है तो आप वहाँ लगा दें या घर के पानी की टंकी के पास में भी आपको लगाना चाहिए। जहाँ पे पानी रखने का स्थान है, आपका आरओ जहाँ लगा है वहाँ पे रख सकते हैं, पानी की बकेट है वहाँ पे रख सकते हैं। रसोई घर में ही जो पानी स्टोरेज है पानी के घड़े के पास भी, भी आप रख सकते हैं। और शिव मंदिर में भी दीपदान करने का संक्रांति पे विशेष महत्व है। तो आपके एक मंदिर में है और एक शिव मंदिर में, तो इस तरह से आप इन दीपकों को अलग-अलग स्थान पर रख सकते हैं। शमी वृक्ष का अगर पेड़ है, पीपल वृक्ष का पेड़ है तो वहाँ पर भी आप ये जो हमने दीपक बताए हैं तो आप उसे रख सकते हैं। जो भी वृक्ष आपको ना मिले उसके नाम से आप वहाँ पर, आप जो दूसरा वृक्ष है वहाँ पे आप ध्यान करके भी रख सकते हैं। इस तरह से जो जातक ये मकर संक्रांति के दिन 14 दीपदान करता है और पूर्ण श्रद्धा भाव से मनन करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। बाद में दिए को आप इकट्ठा करके किसी जीव जंतु को खाने के लिए दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको।